Hello friends, मैं student biochemistry BP two zero three T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में Enzyme Kinetics के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Enzyme Kinetics के इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, Michaelis–Menten Constant के बारे में बात करेंगे, Michaelis–Menten Plot के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे हम लोग जो हमारा होता है Lineweaver-Burk double reciprocal plot उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने B.Pharm D.Pharm का सपना साकार। Download the app now.
अगर हम लोग यहाँ पे Enzyme Kinetics के बारे में बात करते हैं तो काइनेटिक्स का हमारा क्या मतलब होता है कि अगर हम लोग जो रेट है, रिएक्शन की रफ्तार है, उसकी अगर स्टडी करते हैं तो वो सिंपली हमारा काइनेटिक्स यहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग Enzyme Kinetics के बारे में बात करते हैं तो ये क्या होता है, the enzyme वो kinetics is the study of the rate of enzyme catalyzed chemical reaction. तो अगर कोई हमारी यहाँ पे एंजाइम कैटलाइज्ड केमिकल रिएक्शन है, अगर उसके हम लोग रेट को स्टडी करते हैं कि वो किस रफ्तार से हो रही है, उसको अगर हम लोग स्टडी करते हैं तो वो सिंपली हमारा Enzyme Kinetics यहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग Enzyme Kinetics के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या करते हैं कि जो हमारा रिएक्शन का रेट है उसको भी हम लोग यहाँ पे Enzyme Kinetics में मेजर करने का काम करते हैं और जो हमारी अलग अलग कंडीशन है अगर उसमें कोई वेरिएशन आता है तो उसका हमारे रिएक्शन के रेट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है उसको भी इन्वेस्टिगेट करने का हम लोग सिंपली यहाँ पे काम करते हैं कि अगर कोई हमारा हम कहें कि जो Enzyme Kinetics है उसमें क्या क्या होता है, तो जो हमारी रिएक्शन हो रही है या हम कह सकते हैं कि जो एंजाइम कैटालाइज हमारी केमिकल रिएक्शन हो रही है उसका क्या रेट है उसकी भी स्टडी, उसको भी हम लोग सिंपली यहाँ पे मेज़र करने का काम करते हैं। और अगर हमारी जो कंडीशन है उसमें कोई बदलाव आता है, पीएच में चेंज होता है, टेम्परेचर में चेंज होता है, तो उसका हमारे रिएक्शन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है उसको भी इन्वेस्टिगेट हम लोग यहाँ पे Enzyme Kinetics के थ्रू करने का काम करते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है एंजाइम वो काइनेटिक्स है और जो हमारा केएम की वैल्यू है उसके में उसमें हमारा क्या यहाँ पे होता है वो, वो रिलेशनशिप, उसके बारे में बात कर लेते हैं कि मीन्स जो हमारा यहाँ पे रिएक्शन है उसकी जो हमारी वेलोसिटी है, काइनेटिक्स है, और हमारा जो यहाँ पे होता है Michaelis–Menten Constant केएम है उसमें हमारा क्या रिलेशनशिप होता है। अगर हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग एक रिएक्शन को अज्यूम कर लेते हैं कि हमारा जो एंजाइम है जो कि ई है वो हमारा जो सबस्ट्रेट है एस है उसके साथ में यहाँ पे कंबाइंड होता है और फिर वो वहाँ पे एक कह सकते हैं unstable enzyme substrate complex ES का फॉर्मेशन यहाँ पे करता है और फिर उसके थ्रू हमें प्रोडक्ट का फॉर्मेशन पी का फॉर्मेशन होते हुए देखने को मिलता है। तो अगर हम लोग इसको रिएक्शन के रूप में यहाँ पे अगर लिखते हैं तो हमारा यहाँ पे रिएक्शन क्या हो जाएगी, जो हमारा ई है वो एंजाइम है, एस हमारा सबस्ट्रेट है, तो एंजाइम और जो सबस्ट्रेट है ये यहाँ पे कंबाइंड होंगे और यहाँ पे एक unstable enzyme substrate complex ES का फॉर्मेशन हमें देखने को प्राप्त होगा। यहाँ पे हमारा जो शब्द है ये क्या है, अनस्टेबल है, मतलब यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स स्टेबल जो वो नहीं होता है। ये जो है ये जो हमारा कॉम्प्लेक्स है या तो ये अगेन एंजाइम और सबस्ट्रेट में टूटते हुए हमें देखने को मिलता है, या फिर यहाँ पे ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हमें करते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इसलिए ये हमारा यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स है वो अनस्टेबल कॉम्प्लेक्स यहाँ पे सिंपली होता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारी तीन रिएक्शन है उनके बारे में बात करते हैं तो एक रिएक्शन हमारी जो है उसको हम लोग कहते हैं कि हमारी रिएक्शन यहाँ पे है फॉरवर्ड रिएक्शन है, मीन्स हमारा एंजाइम और जो सबस्ट्रेट है वो यहाँ पे कंबाइंड होके एंजाइम सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन यहाँ पे कर रहा है। एक रिएक्शन हमारी यहाँ पे जो होती वो रिवर्स रिएक्शन है वो यहाँ पे है, जो हमारा एंजाइम और सबस्ट्रेट है वो यहाँ पे टूट के एंजाइम और सबस्ट्रेट का फॉर्मेशन यहाँ पे कर रहा है। और जो तीसरी रिएक्शन है वो क्या है, हमारा जो एंजाइम सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स है ये यहाँ पे कैटलाइज्ड हो रहा है और इस कंडीशन में हमें जो एंजाइम और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन इसके थ्रू देखने को प्राप्त हो रहा है। तो अगर हम लोग ये जो हमारे होते हैं वो तीन हमारे के एफ, के आर और हमारा के जो कैट है उसके बारे में बात करते हैं तो ये जो अलग अलग रिएक्शंस हैं उनका वेलोसिटी कांस्टेंट सिंपली यहाँ पे कहलाता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो हमारा है के एफ वो हमारा जो होगी फॉरवर्ड रिएक्शन है जिसमें एंजाइम सबस्ट्रेट कंबाइंड होके एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स को फॉर्म कर रहे हैं, उसका जो वेलोसिटी कांस्टेंट है वो यहाँ पे है। के आर के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा एंजाइम सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स है उसका जो ब्रेकडाउन है जिसमें एंजाइम अलग हो जाता है सबस्ट्रेट अलग हो जाता है, उसकी जो हमारा होता है वेलोसिटी कांस्टेंट वो के आर है। और अगर जो हमारी यहाँ पे होती है कैटालिटिक रिएक्शन है जिसमें एंजाइम सबस्ट्रेट यहाँ पे हमें एंजाइम और प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलते हैं, उसका वेलोसिटी कांस्टेंट हमारा सिंपली के कैट यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग अगर यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा के एम है जिसको कि हम लोग कहते हैं Michaelis–Menten Constant कहते हैं, या इसको हम लोग कहते हैं वो ब्रिज हमारा हेल्डेंस कांस्टेंट के नाम से भी हम लोग इसको यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग इसके जो इक्वेशन है उसके बारे में बात करते हैं तो हमारी इक्वेशन इस प्लेस पे क्या होगी, वो K M equal to K R plus K cat upon K F. और अगर हम लोग इसको जो हमारा होता है वेलोसिटी उसके फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो हमारी जो इक्वेशन आती है वो क्या होगी, that is the V is equal to V max concentration of the substrate upon the K M plus concentration of the substrate. तो जो आपके थर्ड ईयर के, जो हमारे थर्ड ईयर के student हैं उनमें भी जो बायोफार्मास्यूटिक्स है उसमें ये जो टॉपिक है वहाँ पे है, तो वहाँ पे मैंने जो है खाली इतना ही वो लिख दिया तो student काफ़ी कंफ्यूज हो गए, काफ़ी सारे उस वीडियो पे कमेंट आए कि सर ये कैसे आ गया, आपने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया, आप ठीक से पढ़ाते नहीं हैं। तो अब हम लोग आप लोगों के साथ ऐसा ना हो, इसके लिए हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि जो हमारा यहाँ पे ये इक्वेशन है और ये इक्वेशन है ये किस तरह से डेराइव होती है। बट मैं आपको ये कहूँगा कि एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो वहाँ पे आपको जो इसका डेरिवेशन है जो अब अब हम लोग बात करेंगे उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर आप उसको वो लिखेंगे तो आपका वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होने वाला है। तो अगर आप ये इक्वेशंस को केवल याद कर लेते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं तो उतना ही I think so आप लोगों के लिए सफिशियंट यहाँ पे होगा। तो अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे दोनों इक्वेशन है वो किस तरह से आई उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो हमारी यहाँ पे इक्वेशन है, अगर हम लोग इसको यहाँ पे वो देखते हैं तो अगर हम लोग ये जो आधी इक्वेशन है उसको लें तो इस कंडीशन में क्या है कि जो हमारा यहाँ पे एंजाइम है और सबस्ट्रेट है, ये अगर यहाँ पे कंबाइंड होके एंजाइम सबस्ट्रेट का जो कॉम्प्लेक्स है वो फॉर्म करता है, और अगर हमारा एंजाइम सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स का ब्रेकडाउन होता है और वो यहाँ पे एंजाइम और सबस्ट्रेट में अगर यहाँ पे अलग अलग हो जाते हैं, तो अगर ये जो दो रिएक्शन है इनके बीच में जब इक्विलिब्रियम अचीव हो जाता है, मीन्स यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे के एफ है और हमारा के आर है, अगर वो दोनों इक्वल हो जाते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि इस कंडीशन में अगर हम लोग लॉ ऑफ मास एक्शन को अप्लाई अगर यहाँ पे करते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा K F the concentration of the substrate into concentration of the enzyme. तो हमारा यहाँ पे जो होगा वो के एफ, उसमें से जो हमारा यहाँ पे एंजाइम है उसकी जो कंसंट्रेशन है और सबस्ट्रेट की जो हमारी जो एक तरह कंसंट्रेशन है उसको जब इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा यहाँ पे हो जाएगा। और जो हमारा के आर है उसमें हम लोग यहाँ पे जो हमारा एंजाइम जो हमारा सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स की कंसंट्रेशन है उसको हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे और ये दोनों एक दूसरे के इक्वल होंगे। अगर हम लोग इक्विलिब्रियम के बारे में बात करते हैं तो अगर हम लोग यहाँ पे इसको रीअरेंज अगर यहाँ पे करते हैं, जो हमारा ई एस है इसको इस साइड लेके आते हैं, के एफ को इस साइड लेके आते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, the concentration of the enzyme into concentration of the substrate upon the concentration of the enzyme substrate complex equal to K R upon K F हमारी इक्वेशन यहाँ पे हो जाएगी। और जो हमारा यहाँ पे हम कह सकते हैं वो होता है के आर अपान जो हमारा के एफ है वो हमारा सिंपली यहाँ पे वो डिसोसिएशन कांस्टेंट के इक्वल होता है, जो कि हमारा के डी यहाँ पे होता है। अब अगर हम लोग जो हमारी टोटल इक्वेशन है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारी ये इक्वेशन है उस पर अगर हम लोग स्पेस पे अगर बात करते हैं तो यहाँ पे according to the pseudo steady state hypothesis को अगर हम लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे हमारा अगर हम ये मानते हैं कि हमारी जो यहाँ पे टोटल प्रोसेस है उसमें क्या है कि जो हमारा एंजाइम सबस्ट्रेट का कॉम्प्लेक्स है इसकी कंसंट्रेशन अगर हमें कांस्टेंट देखने को मिलती है, मीन्स ये यहाँ पे एक कांस्टेंट कंसंट्रेशन में अगर मेंटेन एक तरह से रहता है जिसको कि दिया गया था और बाय the bridge holden के जो द्वारा इसको यहाँ पे जो हमारा ये हाइपोथेसिस है उसको यहाँ पे दिया गया था। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि जो हमारा यहाँ पे होगा हम कह सकते हैं कि एंजाइम और सबस्ट्रेट का हमारा जो फॉर्मेशन है वो हमें यहाँ पे एंजाइम सबस्ट्रेट के अगर ब्रेकडाउन के इक्वल देखने को मिलता है, मीन्स इसका जो फॉर्मेशन है और इसका जो ब्रेकडाउन है अगर वो इक्वल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, हमारा एंजाइम सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन हमें यहाँ पे कांस्टेंट देखने को प्राप्त होगी। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे एंजाइम सबस्ट्रेट का फॉर्मेशन है वो किस चीज़ के इक्वल होगा, तो ये फिर हमारा यहाँ पे जो इस प्लेस पे होगा वो K F into the concentration of the enzyme into the concentration of the substrate के ये यहाँ पे इक्वल होगा। और अगर हम लोग एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के ब्रेकडाउन के बारे में बात करते हैं तो उस कंडीशन में ये इस प्लेस पे क्या होगा कि ये हमारा जो इसका एक तरह से जो हमारा इसका कह सकते हैं वो ब्रेकडाउन होगा वो हमें जो इस तरीके से भी वो देखने को मिल सकता है कि ये यहाँ पे वो टूट के एंजाइम और सबस्ट्रेट में भी कन्वर्ट हो सकता है और ये यहाँ पे हमारा जो एंजाइम और प्रोडक्ट में भी हमें ब्रेकडाउन होते हुए देखने को मिल सकता है। तो इन दोनों को हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा वो के आर हाँ इनटू एंजाइम सबस्ट्रेट की जो हमारी यहाँ पे कंसंट्रेशन है प्लस the ये हमारा होगा वो के कैट इनटू the जो हमारा होगा एंजाइम सबस्ट्रेट की जो कंसंट्रेशन है उसके ये यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये हमारा सिंपली जो एंजाइम सबस्ट्रेट का ब्रेकडाउन है उसके यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। तो इसको एक बार और अच्छे से हम लोग देख लेते हैं कि जो हमारा यहाँ पे होगा एंजाइम सबस्ट्रेट की जो यहाँ कंसंट्रेशन है, हम ये कह रहे हैं कि ये यहाँ पे हमारा जो होता है वो स्यूडो स्टेडी स्टेट हाइपोथेसिस उसके अनुसार कांस्टेंट अगर होता है तो यहाँ पे क्या होगा कि इसका जो हमारा एक तरह से इस प्लेस पे एक तरह वो टूटना है या इसका जो हमारा वो टूटना है और इसका जो बनना हमारा है अगर वो इक्वल होगा तभी इसकी कंसंट्रेशन यहाँ पे इक्वल हमें देखने को प्राप्त होगी। और इस कंडीशन में अगर हम लोग इसका जो ब्रेकडाउन है उसके बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा ब्रेकडाउन है वो हमें जो है ये जो हमारी नीचे वाली रिएक्शन है उसके थ्रू भी देखने को प्राप्त हो सकता है और इसका जो ब्रेकडाउन है हमें जो हमारी कैटालिटिक रिएक्शन है इसके थ्रू भी देखने को हमें यहाँ पे प्राप्त होगा। तो जब इन दोनों के कांस्टेंट को ऐड कर देंगे तभी हमारा यहाँ पे जो होगा ब्रेकडाउन वो हमें यहाँ पे देखने को प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि जब हमारा यहाँ पे कांस्टेंट है तो इस कंडीशन में ये दोनों हमें इक्वल देखने को प्राप्त होंगे। मीन्स जो हमारा यहाँ पे होगा फॉर्मेशन वो ब्रेकडाउन के इक्वल होगा। तो फिर यहाँ पे क्या हो जाए वो के एफ द वो concentration of the enzyme into the concentration of वो सबस्ट्रेट इक्वल टू the वो K R the concentration of the enzyme substrate complex plus वो K cat the concentration of the enzyme substrate complex के ये ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अब जब ये इक्वल हो जाएंगे तो अगर हम लोग इनमें देखें तो यहाँ पे एंजाइम जो सबस्ट्रेट का हमारा यहाँ पे कॉम्प्लेक्स का कंसंट्रेशन है वो हमारे इन दोनों में है, तो इसको हम लोग यहाँ पे कॉमन वो ले सकते हैं। तो इसको हम लोग यहाँ पे ले लेंगे कॉमन। तो जब इसको हम लोग यहाँ पे एक तो वो कॉमन वो ले लेंगे तो अंदर क्या रह जाएगा वो K R plus K cat हमारा यहाँ पे वो सिंपली वो रह जाएगा। और अगर हम लोग ये जो हमारा यहाँ पे एक तरह से इतना पोर्शन है इसको यहाँ ले आते हैं, के एफ को इस साइड लेके आते हैं, तो क्या हो जाएगा the concentration of enzyme into the concentration of the substrate upon the concentration of the enzyme substrate complex equal to K R plus वो K cat upon K F के ये इक्वल हो जाएगा। और ये हमारा सिंपली यहाँ पे के एम जो है इस प्लेस पे कहलाता है। तो हमारी इक्वेशन ये यहाँ पे आसानी से आ जाएगी, the K M equal to the K R plus K cat upon K F हमारी यहाँ पे इक्वेशन जो है आ जाएगी। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि ये जो हमारी यहाँ पे वो दूसरी इक्वेशन क्या है, ये हमारी है the V is equal to V max into the concentration of the substrate upon the K M plus the concentration of the जो हमारा सबस्ट्रेट है, इसमें हमारा जो वी है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा कहलाता है मेजर्ड जो हमारे रिएक्शन की वेलोसिटी है वो यहाँ पे होता है। वी मैक्स के बारे में बात करते हैं, then it is called the maximum velocity हमारी यहाँ पे कहलाती है। अगर हम लोग यहाँ पे the concentration अगर इसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारे सबस्ट्रेट की जो कंसंट्रेशन है वो कहलाता है, और के एम हमारा Michaelis–Menten Constant सिंपली यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग ये बात करते हैं कि ये इक्वेशन आखिर कहाँ से आई, तो अब हम लोग इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो हमारा होगा के एम, अगर उसके बारे में बात करते हैं या हम लोग सिंपली जो हमारा यहाँ पे वेलोसिटी होता है उसके बारे में बात करते हैं, तो अगर जो हमारा रिएक्शन है उसकी वेलोसिटी v है तो ये क्या हो जाएगा, द जो हमारा यहाँ पे फॉर्म हो रहा है प्रोडक्ट उसकी जो हमारी वो कंसंट्रेशन है मतलब पर यूनिट टाइम ही हमारा सिंपली यहाँ पे वेलोसिटी कहलाएगा। तो अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर कोई रिएक्शन है, कोई प्रोसेस है, वो किस रफ्तार से हो रही है, तो वहाँ पे हम उसको अगर हमें उसकी रफ्तार को अगर देना है तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पर यूनिट टाइम में कितना प्रोडक्ट बन रहा है वो हमारे रिएक्शन की रफ्तार सिंपली यहाँ पे कहलाएगी। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या हो जाएगा, V is equal to D concentration of the P upon D T हमारी यहाँ पे वेलोसिटी इसकी हो जाएगी। उसके बाद में अगर हम लोग अगर यहाँ पे बात करते हैं तो हमारा जो इस प्लेस पे होगा रिएक्शन की वेलोसिटी है वो हमारा जो ये हमारा है एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है उसका जो ब्रेकडाउन है उसके ऊपर सिंपली डिपेंड होगा। मीन्स यहाँ पे हमारा वो जितना जो हमारा ई एस है उसका यहाँ पे इस साइड ब्रेकडाउन होगा उतना ही ज़्यादा हमें प्रोडक्ट यहाँ पे बनते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो यहाँ पे हम इस चीज़ को एक तरह से कह सकते हैं कि जो हमारा वी है वो क्या हो जाएगा, वो K cat into the concentration of the E S के ये यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा मीन्स जो हमारा यहाँ पे ई एस है उसका हमारी इस वो दिशा में जो ब्रेकडाउन है उसी वो हमारा यहाँ पे जो रिएक्शन की वेलोसिटी है उसको इंडिकेट करेगा। तो ई एस जो हमारा यहाँ पे इस जो हमारा वी है वो किसके इक्वल हो जाएगा, वो के जो cat into the concentration of the E S के ये यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। तो हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, V is equal to K cat into the concentration of the enzyme substrate complex के ये यहाँ पे सिंपली इक्वल हो जाएगा। हाँ, तो अगर हम लोग जो हमारी प्रोसेस है उसमें टोटल एंजाइम को अगर कैलकुलेट करना चाहें तो वो हमारा क्या होगा, ये हमारा जो अगर टोटल एंजाइम हमारा ई ज़ीरो है तो वो इक्वल हो जाएगा the E plus E S के ये यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। मीन्स हमारा कितना एंजाइम फ्री है प्लस कितना एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ में कॉम्प्लेक्स बना लिया है, ये दोनों जब जोड़ देंगे तो हमारे टोटल एंजाइम हमारी रिएक्शन में हमें देखने को मिल जाएंगे। तो अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर हमारे जितने भी एंजाइम हैं वो हमारे सब सबस्ट्रेट के साथ में कंबाइंड हैं, वो वहाँ पे बाइंड हो गए हैं, तो उस कंडीशन में हमारा यहाँ पे फ्री एंजाइम की कंसंट्रेशन सिंपली जीरो हो जाएगी। और अगर ये हमारा ई यहाँ पे जीरो हो जाएगा तो उस कंडीशन में क्या है कि जो हमारा यहाँ पे टोटल एंजाइम है वो ई एस के यहाँ पे इक्वल हमें देखने को प्राप्त हो जाएगा। जो हमारा ई जीरो है वो ई एस के यहाँ पे सिंपली इक्वल हो जाएगा। तो अगर हमारी जो इस प्लेस पे यहाँ पे है एक तरह से रिएक्शन है, उसमें अगर हम लोग जो ई एस है उसको यहाँ पे जीरो कर देते हैं, मीन्स हमारे जितने भी यहाँ पे एंजाइम है वो सबस्ट्रेट के साथ में कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर चुके हैं, मतलब वहाँ पे क्या होगा, हमारी जो वेलोसिटी है रिएक्शन की वो हमें मैक्सिमम देखने को प्राप्त होगी कि मीन्स हमारे जितने भी एंजाइम हैं जब सब काम कर रहे हैं तो वो हमारा जो रिएक्शन की रफ्तार है वो हमें वहाँ पे मैक्सिमम देखने को प्राप्त होगी। तो इस कंडीशन में क्या है कि अब हम लोग अगर इस प्लेस पे यहाँ पे वो देखते हैं तो जो हमारा यहाँ पे जो हमारी इक्वेशन थी वो क्या थी, वो थी हमारा V is equal to K cat into the concentration of the enzyme substrate जो कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पे हमारा वी क्या हो जाएगा, अगर हमारा वी जो है वो मैक्सिमम है तो वो हो जाएगा V max is equal to K cat into concentration of the E zero के यहाँ पे इक्वल हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा ई एस है वो यहाँ पे ई वो जीरो के इक्वल है। जब हमारे सब एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ में बाउंड होंगे उस कंडीशन में तो हमारी जो वेलोसिटी है वो हमें मैक्सिमम देखने को प्राप्त होगी। तो अगर हमारी जो ये ऊपर वाली इक्वेशन है उसको अगर हम लोग यहाँ पे रीअरेंज एक तरह से करते हैं तो जब हम लोग इसको यहाँ पे वो रीअरेंज करेंगे जो हमारी इक्वेशन है वो क्या है, ये हमारी हालांकि E zero equal to E plus E S. तो अगर हम लोग रीअरेंज इसको करते हैं, ई एस को इस साइड अगर वो लेके आते हैं तो क्या हो जाएगा, हमारा ई जीरो ई एस यहाँ पे प्लस में है तो इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, minus E S is equal to E यहाँ पे हो जाएगा। तो ई हमारा क्या हो जाएगा, ई इक्वल टू हमारा E zero plus E S यहाँ पे हो जाएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारी एक तरह से इक्वेशन है वो जो कि हमारा के एम हाँ equal to the concentration of the enzyme into the concentration of the substrate upon the concentration of the enzyme substrate complex हमारी जो इक्वेशन है, इसमें अगर जो ई है उसको हम लोग इसको यहाँ पे अगर डालते हैं तो फिर हमारा यहाँ पे इक्वेशन कुछ इस तरह से हमें देखने को प्राप्त होगी। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे द जो हमारी है यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ the substrate है उसको अगर अंदर हम लोग इन दोनों में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये अंदर आएगा तो दोनों में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा the concentration of the E zero into the concentration of the S minus concentration of the E S into the concentration of the S upon E S हमारा यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद में अगर हम लोग इस इक्वेशन को और यहाँ पे अगर तोड़ते हैं तो क्या होगा कि जो हमारा ई एस है वो इन दोनों में हमें ट्रांसफर होते हुए देखने को मिल जाएगा। हालांकि E zero into S upon E S हमारी यहाँ पे एक जो है जो हमारा एक पोर्शन है वो हो जाएगा minus E S into S upon E S हमारी यहाँ पे इक्वेशन हो जाएगी। और अगर हम लोग यहाँ पे एक तरह से अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, हाँ तो अगर हम लोग यहाँ पे इस इक्वेशन में आते हैं तो यहाँ पे इस प्लेस पे क्या है, मतलब V max is equal to K cat into the concentration of the E zero. तो अगर हम लोग ई जीरो को इस साइड अगर रखते हैं और इसको यहाँ पे इस साइड लेके आते हैं तो ये क्या हो जाएगा, the E zero is equal to V max upon K cat हमारी यहाँ पे इक्वेशन हो जाएगी। तो ई जीरो के प्लेस पे हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, हाँ V max upon K cat हम लोग यहाँ पे वो लिख सकते हैं। तो इसी प्लेस पे हम लोगों ने जो हमारा ई जीरो है उस प्लेस पे हम लोगों ने लिख दिया, यहाँ पे लिख दिया हम लोगों ने वी मैक्स अपॉन वो के कैट वो लिख दिया, और इस प्लेस पे जो हमारा यहाँ पे था एस था और ई एस था वो हमें हमने यहाँ पे जो है सेम रख दिया। अगर इसमें हम लोग यहाँ पे वो देखते हैं तो जो हमारा ई एस है ये हमारा ई एस और ई ए ई एस आपस में यहाँ पे कट जाएगा, तो यहाँ पे खाली हमारा रह जाएगा एस। तो उसके बाद में अगर हम लोग एक तरह से इसके बारे में बात करते हैं तो अब क्या हो गया, अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे एस है उसको इस साइड अगर वो लेके आते हैं तो एस यहाँ पे हमारा निगेटिव में है तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, K M plus S equal to the V max S upon V हमारी इक्वेशन यहाँ पे सिंपली हो जाएगी। और इस प्लेस पे आप यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि सर जो वी है वो यहाँ पे कहाँ से आया, तो हमारा जो यहाँ पे था वी अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो वो क्या है, ये हमारा K cat into the concentration of the E S है। तो यहाँ पे हमने अगर हम लोग यहाँ पे वो देखते हैं तो ये क्या है हमारा, ये हमारा K cat into the concentration of the E S यहाँ पे है। तो इसको हम लोग सिंपली we से यहाँ पे वो लिख सकते हैं। तो हमारी इक्वेशन इस तरह से हो जाएगी। अब हम लोग अगर एस को इस साइड लेके आते हैं तो ये प्लस में हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी जो इक्वेशन है कुछ इस तरीके से हमें देखने को प्राप्त होगी। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि अगर v को इधर लेके आते हैं और इतने पोर्शन को इस साइड अगर लेके आते हैं तो यहाँ पे हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, v is equal to V max into concentration of the substrate upon K M plus concentration of the substrate. और ये हमारी इक्वेशन जो सेम इक्वेशन है वो यहाँ पे ये है V is equal to V max the concentration of the substrate upon K M plus concentration of the substrate हमारी यहाँ पे सिंपली इक्वेशन है। तो इस तरीके से ये दोनों इक्वेशन हमें यहाँ पे डेराइव होते हुए देखने को मिल जाएंगी। अब हम लोग यहाँ पे एक चीज़ को अज्यूम कर लेते हैं कि अगर हम लोग ये मानते हैं कि जो हमारी मेजर्ड वेलोसिटी है जो कि v है, अगर वो यहाँ पे हाफ जो v max है उसके इक्वल है, अगर हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं कि जो हमने जब जो हमारी वेलोसिटी है उसको जब वहाँ पे किया मेज़र तो वो हमें मैक्सिमम वेलोसिटी का हाफ अगर देखने को मिलता है तो इस कंडीशन में हम लोग v के प्लेस पे लिख देंगे वन अपॉन टू जो हमारा v max है उसको यहाँ पे वो लिख देंगे। अब अगर हम लोग इसको करते हैं वो रीअरेंज यहाँ पे करते हैं तो फिर इस कंडीशन में क्या हो जाएगा कि अगर हम लोग जो हमारा एक तरह से इतना हमारा एक तरह से पोर्शन है वो K M upon the concentration of the S इसको इधर लेके आते हैं, इसको इस साइड लेके आते हैं, तो ये हमारा जो होगा वन अपॉन टू, यहाँ पे टू हमारा यहाँ पे ऊपर हो जाएगा और नीचे हमारा सिंपली वी मैक्स यहाँ पे आ जाएगा। तो जब हमारा जो होगा यहाँ पे कह सकते हैं कि वी मैक्स यहाँ पे आ जाएगा तो ये दोनों आपस में आपस में कट जाएंगे। तो जब ये आपस में कट जाएंगे तो इक्वेशन हमारी क्या हो जाएगी, K M plus concentration of the substrate equal to To concentration of the substrate के ये इक्वल हो जाएगा। तो अब अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे होगा सबस्ट्रेट उसको इधर लेके आएंगे तो ये हम प्लस में है माइनस में हो जाएगा, तो हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, the K M equal to to concentration of the substrate minus concentration of the substrate. तो यहाँ पे दो में से एक जब निकल जाएगा तो के एम हमारी यहाँ पे जो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है उसके इक्वल हो जाएगी। अगर हमारी जो है मेजर्ड वेलोसिटी वो मैक्सिमम वेलोसिटी के अगर आधी यहाँ पे होती है। तो इस तरीके से हम लोग जो हमारा ग्राफ है अगर उसके बारे में बात करते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं Michaelis–Menten जो प्लॉट है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग एक तरह से बात करते हैं तो ये हमारा जो कह सकते हैं वाई एक्सिस है, यहाँ पे हमने रिएक्शन की जो वेलोसिटी है उसको लिया है, और यहाँ पे हमने जो एक्स एक्सिस है उस पर हमने सबस्ट्रेट की जो कंसनट्रेशन है, the concentration of the substrate को हमने लिया है। तो जब हम लोग ग्राफ को प्लॉट करते हैं तो यहाँ पे हम लोगों को एक तरह से ये जो है वो देखने को प्राप्त होता है कि जब हमारा जो होता है यहाँ पे वी मैक्स उसकी आधी अगर जो स्पीड है उसके ऊपर अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जब उसकी आधी स्पीड होती है तो वो हमारा जो पॉइंट है वो हमारा जो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है वहाँ पे हमारा के एम यहाँ पे सिंपली होता है। तो इस तरीके से हम लोग जो हमारा यहाँ पे होगा कह सकते हैं वो के एम है या जो हो, हमारा होता है Michaelis–Menten Constant, उसका यहाँ पे डेफिनेशन हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है वो के एम और the Michaelis Menten constant is defined as the वो substrate concentration to produce half maximum velocity in an enzyme catalyzed reaction. तो जो हमारा यहाँ पे होता है के एम या हमारा जो होता है Michaelis–Menten Constant होता है वो हमारे सबस्ट्रेट की वो कंसंट्रेशन है जिसपे हमें हाफ मैक्सिमम वेलोसिटी अपने एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन की देखने को मिलती है। तो यहाँ पे इस प्लेस पे क्या हुआ कि जब हमारा रिएक्शन की जो मैक्सिमम वेलोसिटी है उसकी जब आधी जो हमारी होती है, कह सकते हैं कि वेलोसिटी जब आती है तो उस कंडीशन में जो हमारे सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है वो सिंपली हमारा यहाँ पे Michaelis–Menten Constant या के एम यहाँ पे कहलाता है। तो इस तरीके से हम लोग इसकी जो डेफिनेशन है उसको भी यहाँ पे लिख सकते हैं और ये जो प्लॉट है हमारा ये यहाँ पे कहलाता है Michaelis–Menten Plot सिंपली यहाँ पे कहलाता है। अब हम लोग यहाँ पे Lineweaver-Burk double reciprocal plot के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जैसा कि नाम से इंडिकेटेड है यहाँ पे हमारा वो डबल वो रेसिप्रोकल एक तरह से प्लॉट है, मीन्स जो हमारा एक्स एक्सिस है वाई एक्सिस है दोनों पे हमें जो वैल्यू है वो वहाँ पे वन अपॉन में देखने को मिलेगी। मीन्स अगर हम लोग जो वाई एक्सिस है उस पर लेते हैं जो वेलोसिटी है तो वो वन अपॉन we होगी, और अगर हम लोग जो हमारा एक्स एक्सिस है जिसपे हम लोगों ने सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन को लिया था वो one upon the concentration of the substrate यहाँ पे हमें देखने को प्राप्त होगी। तो जो हमारी इक्वेशन नंबर जो वन थी अगर हम लोग यहाँ पे उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारी इक्वेशन नंबर थी वन वो क्या थी, ये हमारी इक्वेशन इक्वेशन नंबर जो वन है वो है अगर हम लोग इसका यहाँ पे कर लेते हैं वो रेसिप्रोकल अगर वहाँ पे कर लेते हैं तो फिर हम जो ग्राफ प्लॉट करते हैं वो हमें एक लीनियर ग्राफ देखने को मिलता है। तो आइए इसका हम लोग जो हमारी ये इक्वेशन है जो कि हमारी यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन है उसका यहाँ पे रेसिप्रोकल हम लोग कर लेते हैं, उसको यहाँ पे उल्टा कर लेते हैं। तो जब उल्टा करेंगे तो क्या होगा, ये हमारा जो v है वो क्या हो जाएगा, वन अपॉन we हो जाएगा, इक्वल टू जो हमारा यहाँ पे होगा वो एक तरफ K M plus concentration of the substrate ये ऊपर आ जाएगा, और जो हमारा यहाँ पे था कह सकते हैं V max into concentration of the substrate वो यहाँ पे हमें नीचे आते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे ये जो हमारा वो नीचे का जो पोर्शन है उसको हम लोग अगर वो दोनों में कर देंगे, वो डिवाइड कर देंगे तो हमारी इक्वेशन यहाँ पे क्या हो जाएगी, one upon V is equal to the K M upon हाँ V max into concentration of the substrate plus the concentration of the substrate upon V max into the concentration of the substrate हमारी यहाँ पे इक्वेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम लोग ये देखें तो ये हमारा the concentration of the substrate concentration of the substrate से यहाँ पे आ, आपस में यहाँ पे कट जाएगा। तो हमारी इक्वेशन इस प्लेस पे क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारा, ये हो जाएगी one upon V is equal to the K M upon the V max one upon the concentration of the substrate plus one upon V max हमारी सिंपली यहाँ पे इक्वेशन हो जाएगी। तो अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे कह सकते हैं वेलोसिटी है जो कि है हमारा वन अपॉन we, और जो हमारा यहाँ पे सबस्ट्रेट की जो यहाँ पे है कंसंट्रेशन जो कि है हमारा ये है हमारा one upon the concentration of the substrate, इन दोनों के बीच में अगर ग्राफ को प्लॉट करते हैं तो वो सिंपली हमारा यहाँ पे Double Reciprocal Plot यहाँ पे कहलाता है। तो ये हमारा इसका सिंपली प्लॉट यहाँ पे है। तो जब हम लोग इसके ये जो हमारा यहाँ पे होगा कह सकते हैं कि वन अपॉन we और जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं वन अपॉन एस है, उसके बीच में जब ग्राफ को प्लॉट करते हैं तो फिर हमें एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे देखने को मिलती है। वो जैसा कि हम लोगों ने इसमें वो देखा था कि जो भी हमारा यहाँ पे था वो मैचलीज हाँ वो मेंटन प्लॉट था, उसमें क्या है हमें यहाँ पे एक जो हमारा लाइन हमें है वो कर्व में देखने को मिल रही थी। वो यहाँ पे अगर हम लोग जो हमारा यहाँ पे कह सकते हैं कि वेलोसिटी है उसका यहाँ पे रेसिप्रोकल कर देते हैं, जो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन है उसका भी रेसिप्रोकल यहाँ पे एक तरह से कर उसका उल्टा कर देते हैं, तो फिर हमें स्ट्रेट लाइन सिंपली यहाँ पे देखने को मिलती है। और ये जो हमारा यहाँ पे जो जो हमारा होता है कह सकते हैं वाई एक्सिस पे इंटरसेप्ट जो होता है जहाँ पे ये इसको काटता है वो हमारा सिंपली होता है वन अपॉन we जो मैक्स है वो यहाँ पे होता है। ये हमारा यहाँ पे जो वाई एक्सिस पे इंटरसेप्ट है वो यहाँ पे एक तरह से होता है। और अगर हम लोग इसके स्लोप के बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा स्लोप है वो क्या होगा, वो K M upon V max इसका सिंपली हमें स्लोप देखने को प्राप्त होता है। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारी ये इक्वेशन है उसको, ये जो हमारी लाइन है उसको अगर अगर हम लोग और यहाँ पे पीछे तक ड्रॉ करते हैं तो फिर जहाँ पे ये एक्स एक्सिस को इंटरसेप्ट करता है, काटता है, वो हमारा सिंपली यहाँ पे कहलाता है minus one upon K M simply यहाँ पे कहलाता है। तो ये जो हमारा प्लॉट है ये हमारा यहाँ पे कहता कहलाता वो Lineweaver-Burk double reciprocal plot simply यहाँ पे कहलाता है। तो I think so ये जो दोनों हमारे प्लॉट हैं आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गए होंगे। Enzyme Kinetics भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.